इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी जुब इगले में वी एक प्लस टैबलेट एसार मधुमेह विरोधी दवाओं के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की एक श्रेनी से संबंध रखता है यह वयसकों में type 2 मधुमेह मिलिटस के इल इसे नियमित रूप से प्रतीक दिन एक ही समय पर लें आपका डॉक्टर तै करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर आपके रक्ट शरकरा के स्तर के अनुसार काम करने के तरीके के अनुसार बदल सकती है भले ही आपको अच्छा लगे आपका ब्लड शुकर लेवल नियंत्रित हो इस दवा को लेते रहें यदि आप अपने चिकित्सक से परामर्श के बिना इसे रोकते हैं तो आपके रक्ट शरकरा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की ख्षती, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के अधुमे को नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है जो बिगलिम MVA Plus Tablet Acer का सबसे आम दुश प्रभाव निम्न रक्ट शरकरा का स्तर यानी की हाइपोग्लाइसीमिया है सुनिश्चित करें कि आप निम्न रक्ट शरकरा के स्तर के लक्षनों को पहचानते हैं जैसे पसीना, चक्कराना, सिर्दर्द और कपकपी और इससे निपटना जानते हैं इसे रोकने के लिए नियमित भोजन करना महत्वपूर्ण है और हमेशा अपने साथ ग्लूकोज का एक तेज अभिनेस रोट जैसे शरकरा युक भोजन या फलों का रस रखना चाहिए शराब पीने से आपके निम्नरक्ट शरकरा के स्तर का खत्रा भी बढ़ सकता है और इससे बचना चाहिए अन्य दुश प्रभाव जो इस दवा को लेने पर देखे जा सकते हैं उनमें स्वाद में बदलाव, मतली, दस्थ, पेट दर्द, सिर्दर्द, एडिमा, यानि की सूजन, धुंदली द्रिष्टी, हड़ी का फ्रैक्चर और उपरी श्वसन पत के संक्रमन शामिल हैं कुछ लोगों को लग सकता है कि उन्होंने इस दवा से वजन बढ़ाया है यदि आपको टाइप 1 डाइबिटीज मिलिटिस है, यदि आपको डाइबिटिक कीटो एसिडोसिस, यानि की आपके रक्ट में एसिड का उच्छ स्तर है या यदि आपको किड्नी या लीव की गंभीर बीमारी है, तो आपको इसे नहीं लेना चाहिए इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित सक को बताएं कि क्या आपको कभी हृदे रोग हुआ है ये उप्यूक्त नहीं हो सकता है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए आपके रक्ट शरकरा के स्तर की नियमित रूप से जांच की जानी चाहिए और आपका डॉक्टर आपके रत कोशिकाओं की संख्या और यकृत के कारे की निगरानी के लिए रत परीक्षन की सलाह भी दे सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद